प्रस्क्राइब करिए करिये रड़ा चानल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफियेशन आप लोगों को मिलती रहें अधा एक बड़ी कमपनी जिसका नाम आप लोग हर सॉफ्ट्यर इंजिनियर के जुबान पर रटा होता है और वो कमपनी कोई और ने सील कमपनी है सील में किस तरह से जॉब पाएं किस तरह से जॉब लें इस पूरी वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे अब आप लोगों को लग रहा होगा आप लोगों में माइंड सेट में होगा कि सील में जो जॉब होती है सिर्फ और सिर्फ वो software engineer की जौब होती है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ software engineer की जौब होती है सबसे पहले हम बता देए SCL जैसी कंपनियों में टेक और नॉन टेक दोनों लोगों के लिए जौब होती है एक बड़ा sector जो SCL का है ना वो जाता है call center में मतलब की service provider है SCL जो company है service provider company है although उसके product भी है लेकिन product से जादे उसकी जो services है जो third party services provide करता है उसके लिए SCL काफी famous है SCL एक multinational company है और काफी अच्छी package पे लोगों को job पे रखते है चाहे हो polytechnic वाले हो चाहे हो बीटेक वाले हो तो सबसे बड़ा segment जो call center का है उसमें domestic और international दोनों टाइब के BBOs होते है SCL में 24 into 7 opening होती है मैं आपको बता दूँ एक चीज एक clear अगर आप SCL में job करना चाहते हो तो आपके nearest में जो भी SCL की branch हो आप वहां पे visit करिए उनसे बोलिए मुझे job चाहिए वहां आपका interview हर हपते interview होता लगबग क्योंकि वो project उनके पास आते रहते हैं जो BPO वाले section की बात कर रहा हूं BPO वाले section के लिए उनके पास international और domestic BPO दोनों होते हैं international BPO में आपको communication जो आपकी English होगी बहुत अच्छी होनी चाहिए वहां पे जो interview का process होता पहला HR round होगा फिर आपकी जो communication skill है उस पे work होगा उसके बाद फिर GD round होता ग्रूप discussion round होता है फिर टेलिफोनिक round भी कराया जा उसके बाद फिर on roll आपको floor पे लेके आते हैं और floor पे लाने से पहले विए आपकी दस दिन बीस दिन प्रोजेक्ट की जितने दिन का होगा उससे पहले आपकी training अच्छी घासी कराई जाती है ठीक है एक तो इस टाइप का job है SCL में और दूसरा जो job है na SCL में वो है software engineering से related software में जिसे programmer है Python developer है Java developer है data analyst है या फिर लेवल 3 engineer है मतलब engineering software से related job है SCL में software की कंपनी है तो software से related काम होगा hardware से related भी काम होता है SCL के product भी बहुत सारे चाहे वो laptop हो गया चाहे बहुत सारे से product है SCL के जिसमें जरूरत होती है इंजिनियर्स की टेक की टेकनीशियन की पॉलेटेकनिक बीटेक आईटी आई मतलब दोनों तरह के लोगों की जरूरत होती है जिसमें वो काम कर सकते ठीक है तो वह सिगमेंट पर आपको काम करने की जरूरत है और अगर SCL में आप जॉब करना चाहते तो दो-तीन स्किल मैं बता दे रहा हूं जो बहुत मैंटेटरी है पहला तो आपकी अंगरे जी आपको अच्छे से बोलने आना चाहिए ठीक है दूसरा आपका परस्नालिटी डेवलमेंट जब SCL जैसी कंपनियों में आप जाओगे इंटर्व्यू के लिए अपनी परस्नालिटी पर काम करना पड़ेगा मतलब आपको ब्लेजर सूज और हेयर बीर्ड सारा मेंटेन करके है इंटर्व्यू तक तो आपको जाना पड़ेगा ठीक है उसके बाद इसमें जाने के बाद फि सब्सक्राइब करें जोहां और यहां से स्से चल आपको जॉब्श्यूब के पास और यूटूब में क्या और तो यूटूब काटमरर इंटीम की टीम है ऐसे बहुत सारे Google के प्रोडक्ट है जो S.E.L. देखती है, Genback देखता है, बड़ी-बड़ी कंपनिया देखती है, हमें लगता है कि वो Google की टीम है, वो Google की टीम नहीं होती है, जिनको ट्रेनिंग दी जाती है, एडवांस ट्रेनिंग दी जाती है, उसके बाद फिर उनको आन चाते हो, या Tech सेक्टर में जाना चाते हो, यह आप पे डिपेंड करता है, ठीक है, तो जो लोग S.E.L. में जॉब करना चाते है, लिंक डिस्क्रिप्चन में दे दिया है, वहां से जाकर के अपलाई कर ले, और जिनको करियर में दिक्कत है, करियर कॉंसल्टिंग सर्विसे झाले, तेंक यू